Hello guys, welcome back to my channel. And आज मैं आप लोग के साथ ये मेकअप share kar rahi hun, smokey eye makeup and easy base makeup भी आपको मैं बताऊंगी ये। सो, आपको वीडियो अच्छा लगे तो पूरा ज़रूर देखिएगा, पूरे वीडियो में बने रहेगा। सो, चलो स्टार्ट करते हैं। सो, इसको स्टार्ट कर रही हूँ मैं आज स्किन केयर से, क्योंकि अब आ गई हैं विंटर्स तो थोड़ी सी स्किन जो होती है खिंची खिंची होती है, तो ये भी बताऊंगी मैं आपको क्या क्या करना चाहिए। एंड फेशियल ऑयल आपको ज़रूर यूज़ करना चाहिए। फेस वॉश के बाद मैंने टोनर अप्लाई किया है, उसके बाद मैंने ये फेशियल ऑयल अप्लाई किया है। एंड अगर आपकी ऑयली स्किन है तो ये फेशियल ऑयल बहुत अच्छे से आपकी स्किन को हाइड्रेट करके रखेगा एंड बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करके रखेगा। अगर आपकी ड्राई स्किन है तो भी ये बहुत अच्छे से काम करने वाला है। इस टाइम पे बहुत ज़्यादा ड्राई है तो ये काम नहीं करता है, ये चीज़ मैंने देखी है एंड मेरा एक्सपीरियंस है। सो, उसके बाद मैं लिप बाम अप्लाई करूँगी एंड मेरा स्किन केयर यहाँ पर कंप्लीट हो जाएगा। आज मैं कोई सनस्क्रीन नहीं या कुछ भी नहीं यूज़ करने वाली हूँ, शाम को मैं मेकअप कर रही हूँ इसलिए। एंड ये एलोवेरा जेल मैं ज़रूर लगाऊंगी एज अ प्राइमर एंड हमारी स्किन को अच्छे से हाइड्रेट करके रखेगा। सो, थोड़ा सा ठंडा लग रहा था एंड मेरे <laughs> एक्सप्रेशन आप देख सकते हो, सो, इसलिए। एंड मैंने इसको अच्छे से अपने पूरे फेस पे एज अ प्राइमर अप्लाई किया। एंड इसके बाद मैं ये अप्लाई कर रही हूँ विक एंड वाइल्ड का, ये है फाउंडेशन, फोटो फोकस फाउंडेशन है एक्चुअली। एंड इसको मैं इसकी अप्लीकेटर से अप्लाई कर लूँगी। एंड सेम मेरी स्किन का है ये, जिस कलर की मेरी स्किन है सेम वैसा ही है ये, बिल्कुल अलग सा नहीं लगता है। नहीं विंटर्स में काफ़ी अच्छा ये फाउंडेशन काम करता है, बट गर्मियों में ये मेरी स्किन पे बिल्कुल भी अच्छे से काम नहीं करता है। सो गर्मियों में मैं इसे नहीं अप्लाई करती हूँ। एंड आपकी ऑयली टू कॉम्बिनेशन स्किन है तो I know आपको भी, आपके स्किन पे भी नहीं काम करेगा। सो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। एंड इसके बाद मैंने अच्छे से इसको स्मच सॉरी मतलब ब्लेंडिंग कर लिया है। एंड इसके बाद मैं आज फटाफट मेकअप कर रही हूँ एंड फटाफट आप लोग को बताने वाली हूँ। सो मैंने लगा लिया कंसीलर एंड कंसीलर अच्छे से ब्लेंड कर रही हूँ। सो यहाँ पर कंसीलर मैंने यूज़ किया है स्विस ब्यूटी का एंड वन एटी रुपीज़ इसका प्राइस है। एंड इस टाइम ये बहुत अच्छा काम कर रहा है, बट गर्मियों में ये मेरी स्किन पे काम नहीं कर रहा था। तो विंटर्स में अगर आपको इसे लेना है तो आप बहुत अच्छे से आपकी स्किन पे काम करने वाला है। सो आप ऑयली स्किन वाले हो, ड्राई स्किन वाले हो, कोई भी हो, ये मेकअप बहुत अच्छे से कर सकते हो। हाँ, ड्राई स्किन वालों के लिए टिप्स देना चाहूँगी कि वो जब भी मेकअप स्टार्ट करें उससे पहले आ, कोई ऐसा ऑयल ज़रूर यूज़ करिए जो आपकी स्किन को बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज़ करे, या बहुत सारे मॉइस्चराइज़र है मार्केट में, आप अप्लाई कर सकते हो। एंड इसको मैं अच्छे से कॉम्पैक्ट के साथ सेट कर ले रही हूँ। अगर आपकी स्किन ड्राई है तो आप कॉम्पैक्ट बिल्कुल भी मत लगाइएगा, ये मैं आपको बता रही हूँ। एंड ड्राई मेकअप मैं ड्राई स्किन वालों के लिए मेकअप मैं बहुत जल्दी शेयर करूँगी। सो सबसे पहले चलो आईब्रोज़ को फिल कर लेते हैं। एंड आज इस, आ, जैसे कि आपने टाइटल पढ़ा होगा, so smoky easy eye makeup मैं आप लोग को बताने वाली हूँ। सो वो मैं कैसे करूँगी मैं वही बताऊँगी। और आप आज आपके साथ बेस मेकअप बहुत ज़्यादा नहीं शेयर करूँगी, सो एंड ये काजल सब सिर्फ इस काजल से मैं smokey eye makeup करूँगी। तो आप लोग देखना, अगर अच्छा लगे ना तो लाइक शेयर सब्सक्राइब ज़रूर करना। एंड मैंने एक ले लिया है, मेरी कॉम्पैक्ट का ही ऊपर का राइपर का था, सो मैंने उसको ले लिया एंड उसी से मैं आ, विंग टाइप में कुछ ड्रॉ करूँगी, सॉरी विंग टाइप में ड्रॉ करूँगी कि अच्छे से मुझे शेप मिल जाए और आई मेकअप बहुत अच्छा लगे। सो आप लोग, आपको सेम यही प्रोसेस अप्लाई करना है। आप कुछ भी ले सकते हो ऐसा है ना, अपनी आइज़ पे रख लो एंड अच्छे से उसको एज आ लाइनर जैसे थिक थोड़ा सा लगा लो एंड उसके बाद एक फ्लैट ब्रश की हेल्प से आप अच्छे से इसको स्मच कर लेना है, जैसे कि आप लोग देख रहे हो। एंड विंटर्स में ये मेकअप बहुत अच्छा होने वाला है एंड बहुत अच्छा लगने वाला है। सो, इसको अच्छे से स्मच करना है आप लोगों को। एंड ये देखो, सो गाइज इसको अच्छे से स्मच कर लेना है। सेम वही ब्रश से आपको आइज़ के नीचे स्मच करना है, क्योंकि smokey eye makeup है तो <clears throat> बहुत अच्छे से आइज़ स्मोकी सी लगेंगी। एंड जो आप दूसरी आइज़ पे मेरा मेकअप देख रहे हैं वो थोड़ा सा ख़राब हो गया था एक्चुअली, सो इसलिए हिल गया था तो थोड़ा ख़राब हो गया एंड उसको मैं रिपीट करने वाली हूँ। सो अच्छे से कंसीलर लीजिए थोड़ा सा और उसी एप्लीकेटर से आप अच्छे से अप्लाई कर लीजिए। उसके बाद फिंगर की हेल्प से अच्छे से गैप गैप करके आप उसको कंसील कर लीजिए, अच्छे से ब्लेंडिंग कर लीजिए तो बहुत अच्छा सा शार्प शार्प पिंक सा बन जाएगा। एंड मैंने हल्का सा ब्राउन शेड लिया है एंड अदर ट्रांजेक्शन शेड मैं उसे लगा रही हूँ। सो एंड इसके बाद हाइलाइटर ले रही हूँ अपनी आइज़ को अच्छे से हाईलाइट करने के लिए। सो, मैंने लिया है ये एक क्यूटिप है एंड इसको ले इसी की हेल्प से मैं करूँ इनर कॉर्नर को अच्छे से हाईलाइट करूँगी। एंड आप जब भी आ, आ, इस आई मेकअप करिए तो हाइलाइटर ज़रूर यूज़ करिए। हाइलाइटर हमारी आइज़ को बहुत अच्छे से दिखाता है एंड हाईलाइट करता है। सो एंड मैं ब्रो बोन को अच्छे से हाईलाइट कर लूँगी एंड नोज़ को एंड चिक्स को अच्छे से हाईलाइट कर लूँगी। सो और पहली बार चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करना, वीडियो को लाइक करना। आप जहाँ पर भी एक्टिव हो वहाँ पर आप प्लीज़ इस वीडियो को शेयर करना, ज़्यादा से ज़्यादा लोग देख पाए, उनकी हेल्प हो पाए। सो मैंने यहाँ पर एन वाई वे की लिपस्टिक लगाई है। सो ये बहुत अच्छा शेड है, आप मैरिड हो अनमैरिड हो, पिंक शेड है, बहुत प्यारा है। सो आप चाहो तो ले सकते हो एंड बहुत सुंदर लगता है ये शेड, मुझे तो बहुत मेरा फेवरेट है, मोस्ट फेवरेट है। इतनी सारी लिपस्टिक मेरे पास है ना एन वाई वे की, बट मुझे सबसे प्यारी यही लगती है। सो मैंने एंड इसको मैंने इस मेकअप को फिनिश किया है मैंने टोनर के साथ एंड उसको अच्छे से मैं ब्लेंडिंग कर लूँगी। एंड हल्का सा मैंने पीची सा ब्लश यूज़ किया था एंड वो क्लिप मुझसे शायद गायब हो गई। सो मेकअप कैसा लगा बताइएगा ज़रूर, अच्छा लगा हो तो लाइक शेयर कमेंट करिएगा। इतना simple मेकअप है कि आप कहीं भी करके जा सकते हो, छोटी मोटी पार्टीज़ में या कहीं पर भी। सो आई होप आपको पसंद आया होगा वीडियो। आशा करती हूँ कि थोड़ा सा भी अच्छा लगा हो तो सब्सक्राइब ज़रूर करिएगा, लाइक ज़रूर करिएगा। मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में मिलती हूँ एंड लुक बताना ज़रूर कमेंट करके कैसा लगा एंड लाइक करना आप लोग भूल जाते हो तो लाइक ज़रूर करना। So bye bye and subscribe करना। So bye bye, thank you so much for watching, love you guys, bye bye.